Hello everyone, this is Manisha और आज हमारा हिन खूच का शेशन है उसमें हम देखेंगे कुछ ऐसे वोर्ड्स जिनको हम उनकी स्पेलिंग की वेज़े से गलक प्रोनाउंस कर बैठते हैं तो फोस्ट है हमारा Women पर बहुत से लोग इसको उसकी सिंगुलर फॉर्म वुमन की तरह प्रोनाउंस करते हैं वुमन पर इस वोर्ड की सही प्रोनाउंसेशन है वुमन हमारा नेक्स्ट वोर्ड है वेज़टबल इसमें जो हमारा टी एबियल गी है हम उसको टबल प्रोनाउंस करते है इसकी pronunciation होगी vegetable अब जो हमारा third word है हिंदी में हम biscuit बोलते हैं और बहुत से लोग इसको English में भी biscuit ही pronounce कर देते हैं पर इस word की सही pronunciation है biscuit इसमें जो हमारा C-U-I-T है हम इसको kit pronounce करते हैं तो इस word की सही pronunciation है biscuit हमारा fourth word वाइन बनाने के लिए प्रियोग किये जाने वाले अंगूर का जो बंगीचा होता है उसे हम vineyard कहते हैं और हम इसको vineyard भी बुला सकते हैं तो इस word की सही pronunciation है vineyard या फिर vineyard आप चो हमारा fifth word है हम इसको इसकी spelling की वज़े से monk pronounce करते हैं जो की गलत है इस word की सही pronunciation है monk अब हमारा sixth word इसको भी हम इसकी spelling की वज़े से catcher pronounce कर देते हैं पर इस word की सही pronunciation है cash इसमें जो हमारा ch है हम उसको शो प्रणाउंस करते हैं और जो हमारा e है वो इसमें silent होता है तो इस word की सही pronunciation है cash अब जो हमारा seventh word है social media पे बहुत सुनाओगा आप लोग इन्हें और लोग इसे गलत प्रणाउंस करते हैं मे में बोल देते हैं पर इस word की सही pronunciation है mean mean अब जो हमारा last word है इसको लोग इसकी spelling की वेज़े से tom प्रणाउंस करते हैं पर इस word की सही pronunciation है tum और इसमें जो हमारा b है वो एक तरीके से silent होता है तो इसकी सही pronunciation होगी tum I hope कि आपको हमारा आज वाला session informative और interesting लगा हो So please like, share and subscribe Thank you कि अपको धे हमारा आजाओ अशाओे प्रयंग CA इसvelmenteरा नाच्टमारे झाला